इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी।
Supp liver detox liver care capsule में लिवर के प्रदर्शन और दैनिक डिटॉक्स को बढ़ावा देने के लिए दूध थीज, आंवला अर्क और फाइलिथस अमारस अर्क शामिल है। लिवर केयर में सामान्य घटक सिलीमारिन दूध थीज बीज में पाया जाता है, जो आपके लिवर को विषाक्त पदार्थों को खत्म करने में मदद करता है। ये लीवर में विभिन्न प्रकार के वायरल संक्रमणों के खिलाफ काम करने में सिद्ध हुआ है। इसे लिवर का रक्षक भी कहा जाता है। फिलंथस अमरस एक और सबसे महत्वपूर्ण जड़ी बूटी है, जो लीवर के लिए पुनर्योजी लाभ के साथ आती है। ये हानिकारक लीवर विषाक्त पदार्थों के खिलाफ सुरक्षात्मक प्रभाव के साथ आता है। लीवर में सूजन से लड़ने और फैटी लीवर रोग को रोकने के लिए आंवला एक प्राकृतिक और प्रभावी उपाय है। सप लिवर केयर में अतिरिक्त सहायता के लिए विटामिन सी की 30 गोलियाँ और शाकाहारी ओमेगा की 30 गोलियाँ भी शामिल हैं। विटामिन सी आपके शरीर के लिए एक मज़बूत और प्रभावी एंटीऑक्सीडेंट है। एंटीऑक्सीडेंट ऐसे यौगिक होते हैं जो शरीर को मुक्त कणों नामक अत्यधिक सक्रिय अणुओं से बचाते हैं, ऑक्सीडेटिव तनाव और यकृत में वसा संचय को कम करते हैं। ओमेगा तीन फैटी एसिड लिवर की आंतरिक चोटों को ठीक करने में मददगार साबित हुआ है। ओमेगा तीन गैर अल्कोहल फैटी लीवर रोग, यानी कि NAFLD वाले लोगों में लीवर की चर्बी और सूजन को कम करने में भी मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सप लिवर केयर कैप्सूल में लिवर के प्रदर्शन और दैनिक डिटॉक्स को बढ़ावा देने के लिए मिल्क थीज, आंवला अर्क और फाइलिथस अमरस अर्क शामिल है। दो, लिवर केयर में सामान्य घटक सिलीमारिन आपके लिवर को विषाक्त पदार्थों को खत्म करने में मदद करता है। तीन, हानिकारक मुक्त कणों और संक्रमणों के खिलाफ मजबूत एंटीऑक्सीडेंट सुरक्षा के लिए पैक विटामिन सी से भरपूर है। चार, आंवला अर्क लीवर में सूजन से लड़ने और फैटी लीवर रोग को रोकने के लिए एक प्राकृतिक और प्रभावी उपाय है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।